Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है StudyGlows पर और Daily Current Affairs के सेशन में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज है 27 नवंबर और हम लोग आज के Current affairs को शुरू करने वाले हैं। मैंने कल आप लोगों को एक बात बताई थी कि असफल होना भी एक जीवन के अंदर पड़ाव है। यदि जब तक आप लोग असफलता का सामना नहीं करेंगे तब तक सफलता का जो स्वाद है वो आप लोगों के चखने में नहीं आएगा। तो जब भी कभी जीवन में असफल हो तो मेरी बात जरूर ध्यान रखना कि गिरते हैं सह सवार मैदाने जंग में और उन्हें गिरने का कोई डर नहीं है जो घुटनों के बल चलते हैं। तो आप लोग कभी असफलता से डरिए मत, डट कर उसका सामना कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हो, जो भी आपकी Queries है मुझे पूछ सकते हो। उसके साथ में ही लेक्चर की pdf विद आंसर्स आप लोगों को Deepak Indora official Telegram channel पर अवेलेबल करवा दी जाती है और आप लोगों के लिए क्विज अपलोड कर दी जाते हैं, तो डेली आप लोगों को क्विज जो है वो जरूर अटेम्प्ट करना है। चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ में। रिसेंटली एक ट्राइलेटरल नेवल एक्सरसाइज जो है वो कंडक्ट करवाई गई है। कौन-कौन से देश हैं, क्या नाम है इसका? नाम जो है वो है दोस्ती। देखिए दो वर्षों के अंदर एक बार आयोजित करवाई जाती है। ये तीन देश हैं, मालदीव, इंडिया और श्रीलंका। देखिए भारत के अंदर सबसे ज्यादा जो एफडीआई आता है वो मॉरिशस से आता है, इसके बाद है सिंगापुर। लेकिन मॉरिशस इंडियन ओशन के अंदर स्थित है और वहीं पर इसका पड़ोसी देश स्थित है वो है मालदीव्स। आप लोग को पता होगा कि भारत जो है वो इंडियन ओशन के अंदर अपना डोमिनेंस रखना चाहता है, क्योंकि चाइना जो है वो कई बार ये कोशिश करता है कि श्रीलंका के अंदर, मालदीव के अंदर वो अपने नौसैनिक अड्डे जो है उनकी स्थापना कर ले, वहां पर उनको स्थापित कर दे। लेकिन भारत जो है वो भी इसमें पीछे नहीं है, इसलिए मालदीव और श्रीलंका के साथ में ये ट्राइलेटरल एक्सरसाइज जो है वो कंडक्ट करवाई गई है। क्या उद्देश्य है इसका? उद्देश्य ये है कि इंडियन ओशियन के अंदर एक तो शांति की स्थापना हो, इसके साथ में ही जो भी इलीगल एक्टिविटीज इंडियन ओशन के अंदर होती हैं उनको रोका जाए। ठीक है, जैसे स्मगलिंग हो गई, यहां पर की पेट्रोलिंग जो है वो कई बार सीमा के क्षेत्र के बाहर भी की जाती है, तो इन पर रोक लगाने के लिए ही ये दोस्ती जो अभ्यास है उसका आयोजन किया गया है। यहां पर लोकेशन हम लोगों को देखने की जरूरत है। इंडिया जो है वो इंडियन ओशियन के तीनों तरफ से यहां पर टच करता है और ये बहुत ही बेहतरीन बेनिफिट जो है वो इंडिया के लिए है। इसके बाद में मालदीव कैपिटल है माले और फिर थर्ड कंट्री है श्रीलंका। तो यहां पर ट्राई, ट्राइलेटरल जो है एक ट्राइंगल यहां पर क्रिएट हो रहा है। अच्छा, यहां पर हम लोग क्या करना चाहते हैं कि साउथ चाइना सी जो है, जो डोमिनेंस वहां पर साउथ चाइना सी के अंदर चाइना दिखाना चाहता है, वही डोमिनेंस जो है वो भारत रखना चाहता है इंडियन ओशियन के अंदर। तो यहां पर पावर जो है उनको बैलेंस किया जा रहा है between India, Maldives and Sri Lanka के द्वारा। आज के सेशन के लिए आप लोगों के लिए खास बात यह है कि देखिए <laughs> बेसिकली मैं आपको सच बात बता ही देता हूँ कि पीपीटी जो बंदा बनाता है उसने आज का सेशन पूरा हिंदी में कर दिया है, क्योंकि उसकी हिंदी में पकड़ बड़ी अच्छी है। आप लोगों की शिकायतें कई बार मिलती है कि सर आपने ये ये चीज जो है वो हिंदी में रख दी है, लेकिन बेसिकली होता क्या है कि वही बंदा जो है कैंडिडेट वो क्या करता है, इसको हिंदी के अंदर पुट कर देता है। ठीक है, चलिए, तो मालदीव, भारत और श्रीलंका के द्विवार्षिक त्रिपक्षीय अभ्यास जो है दोस्ती, ये पाँच दिवसीय अभ्यास है, पंद्रहवां संस्करण है इसका, और हिंद महासागर में शांति की स्थापना के लिए 20 से 24 नवंबर से मालदीव के अंदर इसका आयोजन किया जा रहा है। तो मालदीव के अंदर जो है इसका आयोजन किया जा रहा है, ये आप लोग जरूर ध्यान रखना। भारत की ओर से पार्टिसिपेट किसने किया है? तो वज्र जो है, आईएनएस वज्र और अपूर्वा, इन दोनों ने पार्टिसिपेट किया है। लेकिन उद्देश्य हम लोग को समझने की जरूरत है कि क्या ऑब्जेक्टिव है। सबसे पहली बात कि तीनों देशों के बीच में जो रिलेशन है, इंटरनेशनल रिलेशन, उनको मजबूत करना है, टेक्नोलॉजी को शेयर करना है और हिंद महासागर के अंदर शांति की स्थापना करनी है। वज्र प्रहार जो है वो भारत और अमेरिका के बीच में कंडक्ट करवाया जाता है। शांतिर अग्रोसेना, रिसेंटली ये क्वेश्चन जो था वो एक सेंट्रल गवर्नमेंट के एग्जाम के अंदर पूछा गया था और भारत, भूटान, श्रीलंका और बांग्लादेश के बीच में आयोजित करवाया जाता है। खंजर जो है वो भारत और किर्गिस्तान के बीच में, वरुण भारत, फ्रांस और यूएई के बीच में, और पासएक्स जो है ये आयोजित करवाया जाता है भारत और इंडोनेशिया के बीच में। चलिए अगला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट है ही, साथ में अंतरिक्ष के अंदर जो भी मलबा है उससे रिलेटेड, और कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि एस्ट्रॉइड जो है उनका टकराने का खतरा कई बार पृथ्वी से बना रहता है, तो इसी से बचने के लिए नासा के द्वारा डार्ट मिशन जो है इसको लॉन्च किया गया है। अच्छा, डार्ट मिशन क्या है? एस्ट्रॉइड्स के बारे में तो आप लोगों ने सुना होगा। अच्छा, मान लीजिए कि कोई व्यक्ति सड़क पर आराम से चल रहा है तो उससे तो हमें कोई परेशानी नहीं है, लेकिन जो हमसे झगड़ा मोल लेना चाहता है, जो हमसे जबरदस्ती झगड़ा करना चाहता है, तो परेशानी तो उससे है। इसीलिए एस्ट्रॉइड जो है, जो कि अपने पाथ के अंदर यहाँ पर मूव करते रहते हैं, तो उनसे तो हमें कोई परेशानी नहीं है। लेकिन मार्स और जुपिटर के बीच में जो भी यहाँ पर एस्ट्रॉइड पाए जा रहे हैं वो तो अपने पाथ में गमन करते हैं, लेकिन कुछ ट्रोजन एस्ट्रॉइड्स हैं, वो क्या है, उनके साथ में परेशानी क्या है? उनके साथ में परेशानी ये है कि वो अपना पाथ चेंज कर देते हैं, और पाथ चेंज करने के बाद ये डर बना रहता है कि कहीं वो अर्थ से ना टकरा जाए। इसीलिए नासा के द्वारा एक डार्ट मिशन जो है वो फाल्कन 9 रॉकेट से लॉन्च किया गया है। इसमें सबसे पहले तो उस ट्रोजन जो एस्ट्रॉइड है इसकी डायरेक्शन को पता लगाया जाएगा, और यदि संभव हुआ तो इसको क्या किया जाएगा, नष्ट भी किया जाएगा। तो यहाँ पर हमलों से बचने के लिए ही ये डार्ट मिशन जो है इसको लॉन्च किया गया है। फुल फॉर्म आप लोग देख सकते हैं, Double asteroid redirection test, double asteroid redirection test जो है वो डार्ट की फुल फॉर्म है, इंपॉर्टेंट है, आप लोग जरूर इसको याद कर लेना, ठीक है। तो ये हमने देख लिया है कि स्पेस एक्स के फाल्कन 9 रॉकेट से इसको क्या किया गया है, रिसेंटली छोड़ा भी गया है। नासा की बात करें तो स्थापना की गई थी 29 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन को। बिल्कुल मैं आप लोगों की भावनाओं को समझ पा रहा हूं, आप लोग देख रहे होंगे कि सर ने पूरा ही मटर जो है आज का पूरा का पूरा मटेरियल वो हिंदी में रखा है, लेकिन कल से आप लोगों को ड्यूल लैंग्वेज के अंदर मिल जाएगा, लेकिन आज के लिए तो आप लोगों को काम चलाना ही पड़ेगा। चलिए, हेडक्वार्टर जो है वो वॉशिंगटन डीसी में है, अध्यक्ष बिल नेल्सन है और मोटो जो है वो है for the benefit of all. NASA का सूर्य के लिए मिशन है सनराइज मिशन। इसके साथ में ही नासा का जो मैसेंजर सैटेलाइट है उसको बुध ग्रह के लिए छोड़ा गया था। पहली बार मनुष्य ने चंद्रमा पर जो कदम रखा था वो कौन सा था? वो था अपोलो मिशन, ठीक है। आपको पता होगा कि वनीजा रूपानी गुजरात से इनका संबंध है और नासा के जो पहले मंगल हेलीकॉप्टर जो था इसका नाम किसके द्वारा सुझाया गया था? वनीजा रूपानी के द्वारा सुझाया गया था। मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि ये जो हेलीकॉप्टर है इसका नाम क्या था। अगला देखिए कि GI tag, geographical indication indicator जो है वो दिया गया है थुमला कंबल को। बेसिकली कंबल जो है वो वहां की लोकल महिलाओं के द्वारा हाथों से बुना जाता है। काफी बारीक कारीगरी जो है वो इसमें महिलाओं की होती है। धागों को एक गांठ बांधकर, स्पेशल इसके अंदर एक गांठ होती है, उसको बांधकर ही ये कंबल जो है वो बनाया जाता है। और उत्तराखंड के चमोली डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये जो है थुमला कंबल बनाए जाते हैं और रिसेंटली इसको जीआई टैग दिया गया है। इसमें डबल लेयर होती है और जीआई टैग के बारे में हम लोग को समझना चाहिए। देखिए बेसिकली होता क्या है, मान लीजिए इस कंबल का ही हम लोग एग्जाम्पल ले। ये जो कंबल है ये उत्तराखंड के अंदर बनाई जा रही है, लेकिन राजस्थान में, मध्य प्रदेश में कोई कंबल जो प्रोडक्शन कंपनी है वो क्या करे, इसी नाम से कंबल बेचना शुरू कर दे कि मेरा ये जो कंबल है ये थुमला कंबल ही है। अब इसे होगा क्या? होगा ये कि जो थुमला कंबल बनाया जा रहा है उत्तराखंड के अंदर, उनको तो नुकसान हो जाएगा, उनको तो नुकसान होगा ना, क्योंकि उनका कंबल जो है वो अब कोई खरीदेगा नहीं। खरीदेगा किसका? जो मध्य प्रदेश में वहां पे प्रोड्यूस किए जा रहे हैं। तो जीआई टैग होता क्या है बेसिकली कि जिस धरती पर यानी कि जिस स्थान पर इसको बनाया जा रहा है इस प्रोडक्ट को, वहीं पर इसको हमेशा के लिए बनाया जाए और इसीलिए जीआई टैग जो है इसको क्या किया जाता है, निर्मित किया जाता है, जीआई टैग दिया जाता है। 10 साल के लिए वैलिड रहता है। और वस्तु पंजीकरण संरक्षण एक्ट जो है 1999, इसके तहत ये सारा संरक्षण प्रदान किया जाता है जीआई टैग के तहत। टॉप फाइव जीआई टैग हम लोग देख लेते हैं, जैसे नागालैंड का नागा खीरा जो है इसको जीआई टैग दिया गया, राजस्थान की सोजत मेहंदी को जीआई टैग दिया जा चुका है, असम की जुडीमा राइस जो है, राइस वाइन जो कि वहां के चावल से बनती है, इसको जीआई टैग दिया जा चुका है, मध्य प्रदेश के चिन्नौर चावल और महाराष्ट्र के अलीबाग सफेद प्याज जो है इसको भी जीआई टैग दिया जा चुका है। अगली खबर बहुत ही महत्वपूर्ण है।
रिसेंटली प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा 600 मेगावाट का अल्ट्रा सोलर पावर पार्क जो है इसकी स्थापना झांसी के अंदर की गई है। 3023 एकड़ भूमि पर 3013 करोड़ रुपए की लागत से इसको विकसित किया गया है। तो ultra mega solar power project का मीन्स ये होता है कि यहाँ पर ज़्यादा मात्रा में क्या की जाएगी, इलेक्ट्रिसिटी जो है इसको प्रोड्यूस किया जाएगा। तो रोज़ाना जो है वो 600 मेगावाट बिजली का उत्पादन यहाँ पर किया जाएगा। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। यहाँ के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं। आनंदीबेन पटेल जो है वो यहाँ की गवर्नर हैं और मुख्य न्यायाधीश हैं राजेश बिंदल। यहाँ का राज्य, राजकीय पशु जो है वो कौन सा है? बारहसिंगा है। राजकीय पक्षी सारस है और राजकीय फूल पलास का है। राजकीय वृक्ष अशोक का है। तो ये तो चाहे आप लोगों को याद रहे ना रहे, लेकिन यहाँ पर आप लोगों को गवर्नर और मुख्यमंत्री जो है वो याद कर लेने चाहिए। अगली खबर देखिए आप लोग कि सतत विकास यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो है ये सिटी के लिए इंडेक्स जारी किया गया है नीति आयोग के द्वारा और इसमें शीर्ष स्थान पर रहा है शिमला। देखिए, ये इस बार शहरों के लिए पहली बार जारी किया गया है, इससे पहले कभी शहरों के लिए इसे जारी नहीं किया गया, राज्यों के लिए जारी किया जाता है। इसीलिए ये जो क्वेश्चन है ये काफी इंपॉर्टेंट हमारे लिए बन जाता है। तो शिमला जो है इसने टॉप किया है। अच्छा, सस्टेनेबल डेवलपमेंट होता क्या है, ये टर्म आप लोग थोड़ा समझिए। जैसे मान लीजिए कि आज कोयला है, कोयले का इस्तेमाल हम लोग कुछ इस तरीके से करें कि वर्तमान में एट प्रेजेंट हम लोग इसका यूज कर पाए, लेकिन भविष्य की पीढ़ियाँ जो हैं वो भी इसका प्रयोग कर पाए, तो हम लोग कहेंगे कि इसका एक सस्टेनेबल यूज हम लोग कर रहे हैं। तो सस्टेनेबल यूज जब करेंगे तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो है ये भी होगा। तो यहाँ पर 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो गोल थे वो डिसाइड किए गए थे पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट के अंदर 2015 में, और उन्हीं को अचीव करने का टारगेट जो है वो 2030 है। तो बेसिकली यहाँ पर शिमला जो है इसने टॉप किया है और कुल 26 शहर जो थे उसमें शामिल थे। शिमला ने 75.50 का स्कोर किया है, लेकिन इसके अंदर शिमला पहले स्थान पर, कोयम्बटूर दूसरे पर और चंडीगढ़ जो है वो तीसरे स्थान पर रहा है। छप्पन शहरों में से चौवालीस शहर ऐसे हैं। देखिए, आज तो हिंदी के लिए तो मैं माफी ही चाहता हूं, पूरा का पूरा मैटर जो है वो हिंदी के अंदर है, लेकिन आप लोगों को नाराज नहीं होना है। मैं समझ गया हूं आपकी भावना, कमेंट इसके लिए मत कीजिएगा कि सर हिंदी में कीजिए, लेकिन आप लोग जो मैंने कमेंट करने के लिए कहे हैं, जो भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछे हैं, उनके आंसर जरूर करना, ठीक है। तो जिनकी आबादी 10 लाख से ज्यादा है, वहीं 12 राज्यों की राजधानी भी इसमें शामिल की गई है, इनकी आबादी 10 लाख से कम है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। Life time life time achievement award जो है 2021 से किसे सम्मानित किया गया है टाइम मैगजीन के लिए? तो डीसी सिंघानिया जो है इनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है।
और इसके अंदर बड़ी बड़ी हस्तियाँ जो थी वो शामिल हुई थी इस प्रोग्राम के अंदर। और इनका ये दावा है, इनका ये कहना है उस कॉन्फ्रेंस के अंदर कि देश के हर बच्चे को अच्छी शिक्षा और अच्छी सेहत का यहाँ पर ध्यान रखना चाहिए। ठीक है, तो मतलब अधिकार है उसका, अच्छा स्वास्थ्य है और अच्छी शिक्षा जो है ये इसका अधिकार है। चलिए टॉप फाइव पुरस्कार की हम लोग बात कर लेते हैं। जैला एवांट गार्डी जो है इनको मिला है स्क्रिप्ट नेशनल स्पेलिंग बी का पुरस्कार 2021 में। हम्बोल्ट रिसर्च अवार्ड 2021 का खिताब दिया गया है कौशिक बसु को। Commonwealth points of light award दिया गया है सैयद उस्मान अजहर मखसूसी को। कांस फिल्म फेस्टिवल 2021 में बेस्ट डॉक्यूमेंट्री का खिताब पायल कपाड़िया को और ओलंपिक लॉरेल पुरस्कार मोहम्मद यूनिस को दिया गया है, बांग्लादेश से इनका संबंध है। अगली खबर भी महत्वपूर्ण है। रिसेंटली आपको पता भी होगा कि जो बाइडन जब एक एंडोस्कोपी कराने के लिए जा रहे थे तो लगभग वहाँ पर एक घंटे और 28 मिनट के लिए जो उपराष्ट्रपति के पद पे हैं कमला हैरिस, वो क्या हुआ कि राष्ट्रपति के पद पर जा बैठी एक घंटे और 28 मिनट के लिए। वैसे कार्यवाहक राष्ट्रपति के पद पर ही उन्होंने उनको अपॉइंट किया गया था, लेकिन वापस वापस एक घटना और देखने को मिल रही है स्वीडन के अंदर। रिसेंटली यहाँ की जो महिला प्रधानमंत्री है इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। नाम है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, मैगडालेना एंडरसन इनका नाम है। इस्तीफा क्यों दिया? इससे पहले ये वित्त मंत्री के पद पे थी। अब इन्होंने क्या किया कि गठबंधन की सरकार बनाई। इनका जो संबंध है वो डेमोक्रेटिक पार्टी से है और इन्होंने ग्रीन पार्टी से एक गठबंधन किया। लेकिन क्या हुआ कि कुछ समय पश्चात ही जो गठबंधन की सरकार है, यानी कि जिसके साथ में गठबंधन किया गया था, उसने क्या किया कि अपना बहुमत वापस से विड्रॉ कर लिया और यहाँ पर इनको इस्तीफा देना पड़ा। इससे पहले ये वित्त मंत्री के पद पर रह चुकी हैं। ठीक है, चलिए देख लेते हैं स्वीडन की लोकेशन। यूरोप के अंदर नॉर्थ में ये कंट्री स्थित है, तो नॉर्वे, स्वीडन ये हमेशा क्या रहती हैं, ये ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के अंदर हमेशा टॉप पर रहती हैं। कारण तो आप लोग जानते ही होंगे, ह्यूमंस के लिए बेसिक नीड्स क्या है, रोटी, कपड़ा, मकान, स्वास्थ्य है। तो ये सब जो है शिक्षा, ये सब यहाँ के नागरिकों को फ्री दी जाती है। लेकिन यहाँ पर टैक्स जो है वो अप्लाई किया जाता है, हेवी टैक्स अप्लाई होता है और सभी नागरिक वो जो है वो पे भी करते हैं। ठीक है, तो नॉर्वे की लोकेशन आप लोग देख सकते हैं, स्वीडन जो है, स्वीडन सॉरी स्वीडन की लोकेशन आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, नॉर्वे की बेसिकली पड़ोसी देश ही तो है। तो स्टॉकहोम जो है वो स्वीडन की कैपिटल है और स्टॉकहोम के अंदर ही नोबेल प्राइज दिए जाते हैं। नॉर्वे के जो कैपिटल है ओस्लो, इसके अंदर केवल नोबेल पीस प्राइज ही दिया जाता है। चलिए यहाँ पर हम लोग और लोकेशन देख लेते हैं। बाल्टिक सी भी यहाँ पर स्थित है, इसके साथ में नॉर्थ सी यहाँ स्थित है। तो यहाँ पर इन्होंने इस्तीफा क्यों दिया है वो हम लोगों ने जान लिया है। नेक्स्ट देखिए, according to the air quality tracker I Q air, how many lakh people die every year due to air pollution. तो लगभग 70 लाख लोग जो है वो हर साल एयर पॉल्यूशन से इनकी मृत्यु हो जाती है। लेकिन ध्यान दीजिएगा आंकड़ों की तरफ, 6 लाख जो बच्चे हैं उनकी भी मौत जो है वो एयर पॉल्यूशन से हो जाती है। अच्छा, बच्चों ने कोई एयर पॉल्यूशन यहाँ पर नहीं फैलाया है, ना तो कोई कोई फैक्ट्री चलाते हैं, ना ही कोई वो व्हीकल चलाते हैं, लेकिन खामियाजा जो है वो यहाँ पर बच्चों को भुगतना पड़ रहा है। इसका अर्थ ये है कि गेहूँ के साथ जो है वो घुन भी पिसता है, तो लगभग 70 लाख लोग जो है इनकी मृत्यु हो जाती है। अच्छा, हम लोग एयर क्वालिटी की बात कर रहे हैं। एयर क्वालिटी का मीन्स है कि जब पीएम 2.5 और पीएम 10 कण जो है वो वातावरण में मिक्स हो जाते हैं तो वो हमारे सांस के साथ हमारे लंग्स के अंदर फेफड़ों में पहुँच जाते हैं और वहाँ पर एक फंक्शनल यूनिट होती है एल्वियोली। एल्वियोली के साथ ये मिक्स एल्वियोली जो है वहाँ पर ये जाकर ये फंस जाते हैं ये कण, और जिससे सांस लेने के अंदर प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। तो रेस्पिरेशन जो प्रॉब्लम्स हैं वो यहाँ पर शुरू हो जाती हैं। तो लगभग 70 लाख जो लोग हैं वो इससे प्रभावित होते दिखाई देते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, जो बाइडन प्रशासन ने लोकतंत्र के शिखर सम्मेलन में ताइवान को आमंत्रित किया है और ये कब आयोजित किया जाएगा? बेसिकली 9 और 10 दिसंबर को आयोजित किया जाएगा। इस सम्मेलन में क्या है? इस सम्मेलन में यह कहा जा सकता है कि अमेरिका ने बाप को तो यहाँ पर इनवाइट नहीं किया, बेटे को इनवाइट कर लिया। प्रॉब्लम हो गई ना कि मान लीजिए कि आपके घर में शादी का कार्ड आता है, आपके पिताजी को इनविटेशन नहीं है, केवल आपको ही है, जबकि वो आपके आपके पिताजी से ज्यादा अच्छे से रूबरू है, तो प्रॉब्लम तो होगी ही ना। इसीलिए यहाँ पर क्या हुआ है कि अमेरिका ने ताइवान को तो यहाँ पर क्या कर लिया है, इनवाइट कर लिया है, और चाइना को यहाँ पर इनवाइट नहीं किया। अच्छा, प्रॉब्लम क्या हो गई? प्रॉब्लम ये हो गई कि बेसिकली सम्मेलन का जो उद्देश्य है वो यही है कि लोकतंत्र को कैसे स्थापित किया जाए, लोकतंत्र के अंदर स्वतंत्रता यानी कि फ्रीडम जो है वो कैसे क्रिएट की जाए। क्योंकि आप लोग को पता होगा कि चाइना जो है वो वन चाइना पॉलिसी के तहत ताइवान को अपना ही एक अंग मानता है, लेकिन अमेरिका इसका अपोज करता है। लोकेशन हम लोग देख सकते हैं कि यूएस यहाँ पर स्थित है, ताइवान जो है वो बिल्कुल पूर्व में स्थित है, चाइना के भी पूर्व में स्थित है, ठीक है, यहाँ पर। और चाइना जो है वो वन चाइना पॉलिसी के तहत ताइवान को अपना ही अंग मानता है। तो ताइवान, हांगकांग, ये सारे कई बार अपोज करते हुए आपको दिखाई देते हैं न्यूज के अंदर। तो यूएस जो है इसने ताइवान को इनवाइट किया है, लेकिन किसको इनवाइट नहीं किया? यहाँ पर इनवाइट नहीं किया है चाइना को। तो लोकतंत्र के लिए यहाँ पर यह सम्मेलन जो है इसका आयोजन हुआ है और 110 देशों ने यहाँ पर पार्टिसिपेशन दिखाया है। कनेक्ट 2021, तो ये जो है वो कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के क्षेत्र के अंदर एक समिट जो है वो आयोजित करवाई गई है। सम्मेलन कहाँ पर हुआ है? ये हुआ है बेसिकली चेन्नई के अंदर। क्या उद्देश्य है इसका? टारगेट ये है कि तमिलनाडु की जो जीडीपी है इसको एक हजार यानी कि एक हजार डॉलर के ऊपर भी, एक हजार अरब डॉलर जो है इसके ऊपर पहुँचा दिया जाए। तो बेसिकली तमिलनाडु की जीडीपी को इंप्रूव करने के लिए, ग्रो करने के लिए ही ये क्या किया गया है, कनेक्ट 2021 जो है इसका आयोजन 26 और 27 नवंबर को चेन्नई की, चेन्नई के अंदर किया जाना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि 1000 अरब डॉलर तक ले जाने की 2030 तक उद्देश्य है किसका, तमिलनाडु की जीडीपी का। और इसका आयोजन किसने किया है? आयोजन किया है सीआईआई के द्वारा। एम के स्टालिन जो है वो मुख्यमंत्री हैं तमिलनाडु के। चलिए 25 नवंबर के करंट अफेयर को रिवाइज कर लेते हैं। रिसेंटली देश का सर्वश्रेष्ठ पुलिस थाना जो है वो सदर बाजार बी करेक्ट आंसर था, याद कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है। रिसेंटली अमित शाह के द्वारा रानी गाइदिन्ल्यू आदिवासी स्वतंत्रता सेनानी संग्रहालय की आधारशिला जो है वो मणिपुर के अंदर रखी गई है। बी जो है ये इसका करेक्ट आंसर है। Cooking to save your life Abhijit Banerjee की किताब है। ग्रुप कैप्टन अभिनंदन वर्धमान जो है इनको वीर चक्र से सम्मानित किया गया है, डी करेक्ट आंसर है। कौन सा देश यूनाइटेड किंगडम और संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ परमाणु संचालित पनडुब्बी जो रक्षा संगठन है इसका हिस्सा बन गया है, तो वो है ऑस्ट्रेलिया। रिसेंटली प्रधानमंत्री की जो आर्थिक सलाहकार समिति है इसके द्वारा भारत की आर्थिक वृद्धि दर जो है 2023 के लिए वो 7 से लेकर 7.5 प्रतिशत यहां पर बताई गई है। एशिया युवा पैरा खेलों में पांचवें संस्करण की मेजबानी 2025 में किसके द्वारा की गई है, तो ताशकंद उज्बेकिस्तान के द्वारा यहां पर की गई है। Revolt uniting nation in dividing world, ये किताब जो है वो बान की मून की आत्मकथा है। अंतर्राष्ट्रीय एमी पुरस्कार जो है वो डेविड टेनेंट को दिया गया है। अब्दुल्ला हामडोक ये जो थे वो सूडान के वापस से प्रधानमंत्री बन चुके हैं। ये कल का हमारा StudyGlows क्वेश्चन था कि सीआईएसएफ के नए डायरेक्टर जनरल जो है वो अपॉइंट किए गए हैं शील वर्धन सिंह। तो सबसे पहले आप लोगों को धन्यवाद कि आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में इसका आंसर किया। सबके कमेंट जो है वो मैंने चेक किए थे, नाम जो है वो सबके मुझे याद है, तो बेफिक्र रहिएगा, कमेंट में चेक करता हूं। तो आप लोग जो है वो ऐसे ही कमेंट कर, करते रहिए आंसर्स का। आज आप लोगों के लिए क्वेश्चन है कि यूनेस्को के द्वारा दुनिया भर के सबसे रचनात्मक शहरों के नेटवर्क में कौन सा शहर जो है वो शामिल हुआ है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में जरूर आएगा, आप लोगों ने कमेंट किया तो ये मान के चलिएगा कि एग्जाम में आपका ये क्वेश्चन गलत नहीं ही होगा। ठीक है, तो चलिए आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो, कोई भी क्वेरीज पूछ सकते हो, उसके साथ में ही क्विज जो है उसको जरूर अटेम्प्ट किया करो और लेक्चर की pdf जो है वो आपको अवेलेबल करवा दी जाती है। StudyGlows आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लेकर आता है। नॉलेज इज पावर, ये हमारी टैगलाइन है। तो चलिए कल मिलते हैं हम लोग बहुत ही बेहतरीन लेक्चर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।